नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आप सबका स्वागत करता हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो पर। इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं। जी हाँ, ये जो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है ये board exam में पूछा गया प्रश्न है। पिछले साल इसको board exam में पूछा गया था और इस प्रकार के प्रश्न बहुत ही यूनिक होते हैं और ये प्रश्न ऐसे प्रश्न है जो हमेशा रिपीट किए जाते हैं। इनमें से कोई भी प्रश्न आपको रिपीट कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए प्रत्येक प्रश्न में एक नंबर है, अर्थात इस प्रश्न को पूरा अगर आप सही हल कर लेते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब इस प्रकार के प्रश्नों को हल कैसे करेंगे तो इसको हम बहुत ही सरल तरीके से आपको बताते जाएंगे, ध्यान से देखते जाइएगा। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न की हम चर्चा कर रहे हैं, एक सरल रेखा है ये प्रश्न देखिए, एक सरल रेखा two y plus x is equal to four में रेखा की ढाल क्या होगी। अब ढाल मतलब क्या होता है, प्रवणता, जिसमें हम क्या करते हैं y का जो वैल्यू है निकालते हैं और y का वैल्यू निकालने के लिए इसका सूत्र आपको याद रहना चाहिए, y बराबर m x और प्लस सी। अब प्लस सी क्या है, ये कोई भी वैल्यू है। तो इस फॉर्म में आपको क्या करना होगा, जो समीकरण दिया होता है उसको इस प्रकार के जो फॉर्म है उसमें बदलना होता है। तो इसको हम कैसे बदलेंगे, देखिए बहुत आसानी से हम बदल सकते हैं। ये देखिए आपके सामने मैं पूरा कर रहा हूँ। ये जो हमारा प्रश्न दिखाई दे रहा है, जैसे ये लिखा है टू वाई है ना प्लस एक्स बराबर फोर। अब इसको मुझे उस रूप में बदलना है जो मैंने अभी आपको बताया था। तो इसको हम किस रूप में लिखेंगे, यहाँ पर y लिखेंगे बराबर, ठीक है, ये हो जाएगा x जो उधर पक्षांतर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, है ना, माइनस एक्स, और ये हो जाएगा प्लस फोर। अब ये टू जो है इधर आ जाएगा, दोनों के बटे में चला जाएगा, तो कुल मिला के आपके पास y का मान कितना आया, माइनस एक बटे दो हो जाएगा, याद रखिएगा माइनस एक बटे दो एक्स, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस, इसको हम भाग देंगे तो उत्तर आएगा दो। तो x का जो गुणांक होता है, x का जो गुणांक होता है चिन्ह सहित, वही क्या कहलाता है, उसका प्रवणता कहलाता है, जिसको हम m से दर्शाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा टोटल कंप्लीट आंसर हो चुका है कि हमारा m का मान कितना आ रहा था, ढलान कितना आ रहा था हमारा, हमारा जो ढलान है जिसको हम लोग ढाल बोलते हैं, वो आ रहा था ऋण एक बटे दो, जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में है। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि इस पहले का आंसर, ये जो पहला दिखाई दे रहा है, इस पहले का आंसर कौन सा है, सी है, पहला आंसर हो गया। दूसरा में आ जाते हैं, यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल, ध्यान दीजिएगा इस ऑप्शन की हम बात कर रहे हैं, यदि इस ऑप्शन को देखिए, यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल बराबर हैं तो वे त्रिभुज क्या होंगे। अगर कोई दो त्रिभुज हैं जिनके क्षेत्रफल बराबर हैं तो वो कौन से त्रिभुज कहलाते हैं। तो भाई सिंपल सी बात है, वो क्या कहलाएंगे, क्योंकि ये तो पूरा अंक है, अंक है, अंक है और अंक है, तो ये क्या कहलाएंगे, सर्वांग सम त्रिभुज कहलाएंगे। बहुत सिंपल सी बात है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को थोड़ा दिमाग लगाकर भी हल करना पड़ता है। फिर ये दोनों प्रश्न हो गए। तीसरे में आते हैं, आठ तथा दस का समांतर माध्य क्या होगा। आठ और दस का समांतर माध्य निकालना है तो भाई आपको आठ और दस को क्या कर देना है, जोड़ देना है और समांतर माध्य मतलब दो से भाग देंगे तो दस और आठ अट्ठारह है ना, अट्ठारह को आपको भाग देना है दो से, आपका उत्तर आ जाएगा नौ। अर्थात नौ क्या हो जाएगा हमारा समांतर माध्य हो जाएगा, मतलब ये वाला ऑप्शन, ठीक है। अर्थात तीसरा ऑप्शन का उत्तर कौन सा होगा, बी वाला, अर्थात नौ होगा। ये भी समझ आ गया। चलिए इसमें आते हैं, यदि थीटा का मान 45 अंश है, है ना, और आपको निकालना है टेन थीटा, है ना, tan theta, tan square theta मतलब टेन पैंतालीस का मान निकालना है और इसको स्क्वायर में निकालना है, ठीक है। तो निश्चित रूप से आपको ये तो पता होगा कि टेन पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। आपको पता है कि टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, एक होता है। अब इसका हम स्क्वायर भी कर देंगे तो भी हमारा मान कितना आएगा, एक ही आएगा। इसका मतलब इसका आंसर कितना आ गया है यहाँ पर, ये जो ऑप्शन एक में, एक में ए में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में जो हमारा उत्तर दिख रहा है ये वाला, यही क्या होगा, आ, इस चौथे प्रश्न का उत्तर होगा। अब जो एक प्रश्न बच गया जिसमें क्या लिखा है, किसी घन की पृष्ठीय विकर्णों की संख्या होती है। यहाँ पर देखिए पृष्ठीय विकर्णों की संख्या, तो आप जब घन लेते हैं, घन जो बनाते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो घन की आकृति आप बनाएंगे, जैसे यहाँ पर मैं घन बना के आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये मान लीजिए घन है, तो घन के कितने पृष्ठ होते हैं, टोटल कितने फलक होते हैं, इनके छह फलक होंगे और प्रत्येक फलक में आप कितने विकर्ण खींच सकते हैं। तो चलिए हम इस फलक की बात करते हैं, तो यहाँ से हम यहाँ पर एक विकर्ण खींचेंगे, इस प्रकार विकर्ण खींचेंगे, उसी प्रकार सामने वाला जो फलक दिखाई दे रहा है उस पर हम एक विकर्ण, एक विकर्ण खींचेंगे, अर्थात प्रत्येक फलक पर आप क्या कर सकते हैं, दो विकर्ण खींच सकते हैं। तो टोटल छह फलक होते हैं, तो कुल कितने विकर्ण खींच सकते हैं आप, बारह। तो ये सारे प्रश्न मैंने बता दिए। इस प्रश्न को यदि आप हल करते हुए सीखना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि इसको मैं पूरा हल करके आपको समझा सकूं। आज के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद भारत।